धन्बाज जीले की लोयबाद थाना छेत्र अंतर गयते हैं एकड़ा में छट पूजा समापत होते ही भाजपा की लोग आपस में भिड़ गए एक तरफ विधायक धुल्लू मातो तो दूसरी तरफ भाजपा नेत्री रागनी सिंग का समर्थक जम कर मारपिट की हैं बताय जा रहा है कि सुमवार की रात अचानक दोनों पक्ष आपस में भिड़ गए मारपिट में तलवार लाठी पत्थर का जम कर इस्तमाल किया गया घटना में करीब आधा दर्जन लोग दोनों पक्ष से घायल हुए हैं एक तरफ के विधायक समर्थक सुनील राय का भगना यश्वन सिंग गंभी रूप से जखमी हुआ है उसकी हालत नाजुक बनी हुई है दुर्गापूर मिशन अस्पताल ड्रेफर किया गया है वहीं दूसरी तरफ रागनी सिंग समर्थक सातेंद्र केवट का भतीजा सोजीत केवट का सरफट गया है लोयाबाद छेत्री अस्पताल में उपचार के बाद S.N.M.M.C. ड्रेफर किया गया है घटना की खबर पर लोयाबाद पुलिस मौके पर पहुँची लेकिन दोनों पक्ष के जबरदस्त मार पेट पत्थरबाजी के सामने पुलिस कुछ नहीं कर पाई पुलिस के सामने दोनों पक्ष मारपीट पत्थरबाजी करते रहें घर में घुस कर भी उत्पात मचाया गया दोनों पक्ष के खुनी शंगर्ष को देख आसपास के थाना जोकता केंदुआडी पुटकी भगाबांद की पुलिस मौके पर पहुंची पांच थाना की पुलिस मौके पर पहुंचने पर इस्तिती को नियंतरन किया घटना के बाद मौके पर पुलिस बलतायनात कर दिया गया है लगाबाद एकड़ा पुल सहीत अन्य चौक्चराहो में पुलिस जगा जगा कैंप कर रही है फिलहाल इस्तिती नियंटरंड में है हलाकि दोनों पक्ष अचानक आपस में खुनी संगर्स पर क्यों उतारू हुए या नहीं पता चल पाया है वहीं घायल दोनों पक्ष के लोग एक दूसरे पर मार पिट करने का आरोप लगा रहे हैं धन्बास से निरश कुमार की रिपोर्ट परसासन के परसासन के पहले हैं नहीं चीच कमार अभर नाम को जो आखनाक दोखाना है जशी ते संगेवी अच्मार करने हमेरा भ्म अनिल्पसमान है है अब उस अम लोग बचाने की है हम लोग नोग कम आने लगा जासमा यासमन सिंग कहां है अब हो अस्पेटल में अब तो यह तो गाइज फिर्टन टूट गया है आप सब आपने में सब मनें आइसी निल्ने निवने बात कर रहा है तो सर बात करते करते उन लोग उधर से डंटा पैना लेके आगे आगे इसा इसे बात कर रहा था उच्छाले दो बाजदेपुर को लड़ी के सब लड़का नहां आया था यहां सर नहां दुकान पर आखे होटल है होटल है होटल अच्छा किसका बाजदेपुर का लड़का होटल में आया है कि दर्वाजा में सब्सक्राइब